हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो Uttar Pradesh public service commission Prayagraj है, उसके द्वारा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन आई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन से सब्जेक्ट के लिए है और कब से कब तक जो है आप अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। और दोस्तों, इसमें जो आपका डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है उसका जो आप डाउनलोड है वो कैसे कर सकते हो, तो दोस्तों उसी के बारे में हम आपको पूरी वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा लें ताकि आने वाली जो भी नई नोटिफिकेशन आती है उसके बारे में आपको पता चल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम जो आपने डाउनलोड करना है रिक्वायर डॉक्यूमेंट्स के लिए, तो वो आपने कैसे करना है। तो दोस्तों, ये इनका जो है ऑफिशियल पेज है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट उस लिंक पर क्लिक कर कर यहाँ पर इस पेज पर आ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो है आपको नोटिफिकेशन दी गई है कि click here to download required document and application form for advertisement number दी गई है। ये assistant teacher social science male और फीमेल दोनों के लिए है। तो दोस्तों, आपने जो है सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपने जो है यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, आगे date of birth, registration number, date of birth और यहाँ पर आपने यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आपने are you domicile of UP, तो आप यहाँ से अगर आप यूपी से हैं तो यहाँ पर आप जो है यस कर दोगे। उसके बाद आपने यहाँ से जो है अपनी कैटेगरी चूज़ कर लेनी है और आपने ये जो वेरिफिकेशन कोड है ये लिखने के बाद आपने वैलिडेट डिटेल पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है जो रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, उसी के हिसाब से जो है आप अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाएं और अपनी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करवाएं। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि आपको इसमें जो डेट्स दी गई हैं कि आपने कब से कब तक आपने जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवानी है वो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको नोटिस दिखाई दे रहा है, तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है एक नोटिस डाउनलोड होगा। तो दोस्तों, ये लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश के द्वारा दिनांक 9 नवंबर 2020 को निकाला गया है। तो दोस्तों, इसमें आपको बताया गया है कि जो आपकी सहायक अध्यापक महिला और पुरुष परीक्षा 2018 जो आयोग द्वारा दिनांक 29 जुलाई 2018 को कुल 29 विषयों में आयोजित की थी, तो 27 विषयों के अभिलेख सत्यापन किए जा चुके हैं। इसके उपरांत आयोग द्वारा सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान महिला और पुरुष कुल 2 विषयों का परिणाम पूर्णतः रूप से घोषित किया जा चुका है। तो दोस्तों इनका जो आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवानी है तो दोस्तों इसका जो टाइमिंग है वो आपका सुबह दस बजे से लेकर एक बजे तक और आपका शाम को दो बजे से लेकर पाँच बजे के बीच में आपको वहाँ इनके जो ऑफिस है वहाँ पर जाकर उपस्थित होना है। तो जो अभ्यर्थी इस सत्यापन के लिए उपस्थित नहीं होता है तो वो अभ्यर्थी उक्त पद के लिए इच्छुक नहीं है, अतः उसका परीक्षा परिणाम निरस्त समझा जाएगा और आयोग उक्त रिक्त पद के संक्षेप अग्रेतर कार्यवाही हेतु स्वतंत्र होंगे। तो दोस्तों इसमें जो आपके डॉक्यूमेंट है उसमें आपके हाई स्कूल का जो टेंथ का प्रमाण पत्र है उसकी आपने दो फोटोकॉपीज़ लेकर जानी है। उसके बाद आपका इंटरमीडिएट का आ जाएगा। उसके बाद प्रश्नगत पदों के संक्षेप आयोग द्वारा विज्ञापित अनिवार्य शैक्षणिक अर्हता स्नातक के प्रत्येक एक वर्ष की अंत तालिका तथा प्रमाण पत्र तथा शिक्षा स्नातक के अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र का मूल एवं छाया प्रतियाँ। छाया प्रतियाँ का मतलब है कि आपने उसकी जो है फोटो स्टेट साथ में लेकर जानी है। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट है उसमें आ जाएगा आरक्षण एवं स्थायी निवास के दावे के संबंध में सक्षम अधिकारी द्वारा जाति एवं निवास प्रमाण पत्रों की मूल या छाया छाया प्रवृत्तियाँ महिला अभ्यर्थी की दशा में जाति निवास प्रमाण पत्र जो है इसमें संख्या बाईस उनतालीस उन्नीस सौ बयासी जो है आपका दिनांक सतारह मई उन्नीस सौ चौरासी के अनुसार पिता पक्ष से ही जारी मान्य होगा। तो दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट है इसमें वो है सरकारी सेवक क्रमिक होने की उपस्थिति में नियुक्त पदाधिकारी द्वारा जारी अनापत्ति प्रमाण पत्र की मूल प्रति और आपको दो पासपोर्ट साइज जो है फ़ोटोज लेके जानी है, जो कि दो बिना प्रमाणित फोटोग्राफ आवेदन पत्र के शीर्ष पर अनुसार उपस्थित हो। तो दोस्तों इसमें आपको ये सारे डॉक्यूमेंट जो है वो साथ में लेकर जाने हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपने कब से कब तक इन्हें जो है साथ में लेकर जाना है। तो दोस्तों इसमें जो है आपको यहाँ पर जो है विषय दिए गए हैं, महिला या पुरुष वो आपको बताया गया है। और ये जो यहाँ प्रातः दस बजे से एक बजे तक आगे आपको क्रमांक दिए गए हैं, एक से पचास तक जो है वो दस बजे से एक बजे तक जाएंगे और इक्यावन से डेढ़ सौ है वो दो बजे से पाँच बजे तक जाएंगे। बाकी आगे इसमें आपको दिनांक दी गई है कि आपने जो है एक नंबर से लेकर सौ नंबर तक तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस को जो है आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। उसके बाद जो है सेकंड एक सौ एक से डेढ़ सौ तक और एक सौ इक्यावन से दो सौ तक उनकी चौबीस को होगी। तो दोस्तों ऐसे ही इसमें नियमानुसार आपको दिनांक दी गई है। तो दोस्तों इसके बाद आगे जो महिला कैंडिडेट हैं उनके लिए आपको इसमें बताया गया है। तो दोस्तों एक से पचास नंबर तक सुबह दस से एक बजे तक और इक्यावन से लेकर सौ तक दो बजे से लेकर पाँच बजे तक आप जो है पाँच बारह दो हज़ार बीस को अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको क्रमांक वाइज दिए गए हैं, तो आप ये क्रमांक देखकर ही इसी डेट को जो है आप अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएं। तो दोस्तों बाकी इसमें जो आपको बताया गया है कि अभ्यर्थीगण निर्धारित तिथि एवं समय पर मास्क पहनकर आयोग में उपस्थित हो एवं अपने साथ वांछित मूल एवं छाया प्रति अभिलेखों के अतिरिक्त कोई भी सामान तथा बैग, ब्रीफकेस इत्यादि न लाएं। तो दोस्तों बाकी की डिटेल जो है आप इसे इसको डाउनलोड कर कर जो है पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जो है इसके बारे में बाकी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल sk jobs gyan को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल के आइकन को भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।